नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के सात जिलों में भी खुलेंगे कक्षा एक से आठ तक के स्कूल। राज्य में कोरोना अब पूरी तरह नियंत्रण में है। गत 31 जनवरी को राज्य के 17 जिलों में कोरोना संक्रमण दर पाँच फीसदी से कम होने के चलते ही राज्य सरकार की आपदा प्रबंधन प्राधिकार ने कक्षा एक से ऊपर की सभी कक्षाएँ खोलने की अनुमति दी थी। जिन सात जिलों Ranchi, पूर्वी सिंहभूम, देवघर, चतरा, सिमडेगा, सरायकेला, खरसावां और बोकारो में कक्षा एक से आठ तक की कक्षाओं को खोलने की अनुमति नहीं दी गई थी, वहां कोरोना संक्रमण दर अधिक था। अब स्थिति यह है कि कोरोना संक्रमण दर इन सात जिलों में भी नियंत्रण में है। Jharkhand में एक बार फिर मौसम के करवट लेने के आसार हैं। 29 फरवरी को आसमान में बादल छाए रहने की संभावना है और 20 फरवरी से बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक 20 फरवरी से 22 फरवरी यानी तीन दिनों तक कहीं-कहीं हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। बताया जा रहा है कि राजस्थान में 17 फरवरी को एक पश्चिमी विक्षोभ बन रहा है, इसका असर Jharkhand में भी दिखेगा। राजस्थान में 17 फरवरी को एक पश्चिमी विक्षोभ बन रहा है, जिसका असर 19 फरवरी से इसका Jharkhand में दिख सकता है। 19 फरवरी को Jharkhand में बादल छाए रह सकते हैं। 20 से 22 फरवरी तक राज्य के उत्तर पश्चिमी पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार और लोहरदगा, दक्षिणी पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा, सरायकेला, खरसावां तथा मध्य में Ranchi, बोकारो, dumka, हजारीबाग, खूंटी और रामगढ़ में कहीं-कहीं हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। सातवीं से दसवीं जेपीएससी पीटी का संशोधित रिजल्ट जारी, अड़तालीस सौ पचासी का चयन। Jharkhand लोक सेवा आयोग द्वारा सातवीं से दसवीं जेपीएससी पीटी का संशोधित रिजल्ट जारी कर दिया गया है। इसमें अड़तालीस सौ पचासी अभ्यर्थियों को मेंस परीक्षा के लिए चयनित किया गया है। आपको बता दें कि Jharkhand लोक सेवा आयोग द्वारा पिछले दिनों Jharkhand हाईकोर्ट से सातवीं से दसवीं संयुक्त सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा का संशोधित रिजल्ट जारी करने की अनुमति देने का आग्रह किया गया था। इसी आदेश के आलोक में जेपीएससी द्वारा संशोधित रिजल्ट जारी किया गया। उल्लेखनीय है कि प्रार्थी कुमार सोनी मेमन की ओर से Jharkhand हाईकोर्ट में याचिका दायर कर सातवीं से दसवीं जेपीएससी पीटी के रिजल्ट को चुनौती दी गई थी। Jharkhand में आरक्षित हाई स्कूल शिक्षकों की सीटें नहीं रहेंगी रिक्त। राज्य के प्लस टू विद्यालयों में अब हाई स्कूल शिक्षकों के लिए आरक्षित सीटें रिक्त नहीं रहेंगी। अगर आरक्षित पद पर शिक्षक सफल नहीं होते हैं तो रिक्त पदों को सीधी नियुक्ति के लिए आवेदन जमा करने वाले अभ्यर्थियों से भर दिया जाएगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा प्लस टू शिक्षक नियुक्ति नियमावली में किए गए संशोधन में इसका प्रावधान किया गया है। प्लस टू विद्यालय की नियुक्ति में हाई स्कूल के शिक्षकों के लिए पचास फीसदी पद आरक्षित हैं। अब तक Jharkhand गठन के बाद प्लस टू विद्यालयों में जब भी शिक्षकों की नियुक्ति हुई है, हाई स्कूल शिक्षकों के लिए आरक्षित आधी से आधी सीटें रिक्त रह गई।
Jharkhand में तीन लाख पैंसठ हजार बिजली उपभोक्ताओं के घरों में लगेंगे स्मार्ट मीटर। Ranchi में प्रीपेड स्मार्ट मीटर लगाने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इसके लिए चिन्हित जगहों का सर्वे किया जा रहा है। इसे मार्च के पहले पूरा कर लेने की तैयारी है। इस कार्य के लिए चयनित एजेंसी जीनस को लेटर ऑफ इंटरेस्ट दे दिया गया है। एजेंसी Ranchi में सर्वे कर रही है। सर्वे के दौरान यह देखा जाएगा कि किस क्षेत्र में नेटवर्क की क्या स्थिति है। इसके बाद उपभोक्ताओं का डिटेल लेकर एक महीने बाद स्मार्ट मीटर लगाने का काम शुरू कर दिया जाएगा। लालू यादव का स्वास्थ्य बिगड़ा, 18% किडनी कर रही काम। रिम्स के पेइंग वार्ड में भर्ती चारा घोटाले में दोषी करार दिए गए लालू प्रसाद का स्वास्थ्य ठीक नहीं चल रहा है। रिम्स में 12 महीने बाद शिफ्ट होने पर प्रस्तुति रिपोर्ट की माने तो उनके स्वास्थ्य में तेजी से गिरावट आई है। लालू प्रसाद के एक महीने पहले की रिपोर्ट के आकलन के अनुसार उनकी किडनी 15 से 18 फीसदी ही काम कर रही है। 18 से 21 फरवरी तक बिहार Jharkhand के कई ट्रेनें रद्द। यात्रीगण ध्यान दें, शुक्रवार से बिहार, Jharkhand, पश्चिम बंगाल समेत कई राज्यों के रेल यात्रियों को परेशानी हो सकती है। खासकर 18 फरवरी से 21 फरवरी के बीच लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। इस बीच रेलवे ने गुरुवार को 232 ट्रेनों को रद्द कर दिया है। आधा दर्जन ट्रेनों को रीशेड्यूल किया गया है, वहीं 23 ट्रेनों को डाइवर्ट भी किया गया है। बताया गया है कि 6 से 8 घंटे के ब्लॉक की वजह से Jharkhand और बिहार के यात्रियों को 18 और 21 फरवरी को दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। Jharkhand में आधार कार्ड बनवाना होगा आसान। आधार कार्ड बनवाने या आधार कार्ड में किसी तरह की अपडेट कराने की समस्या से जूझने वाले लोगों की परेशानी अब दूर होगी। आम लोगों को आधार पंजीकरण सेवा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से Jharkhand के गुमला की सभी पंचायतों, वार्डों एवं शहरी क्षेत्रों में आधार नामांकन, आधार सुधार जैसी सभी महत्वपूर्ण सेवा प्रज्ञा केंद्रों के माध्यम से प्रदान की जाएगी। इसके लिए सूचना एवं प्रौद्योगिकी विभाग तथा भारत सरकार द्वारा प्रायोजित संस्था C S C e governance services India limited C S C S P V के साथ एम ओ यू किया गया है। बोकारो स्टील प्लांट में सोलर सिस्टम से बिजली का उत्पादन। Jharkhand के बोकारो स्टील प्लांट में सोलर सिस्टम से 2025 किलोवाट प्रति घंटा बिजली उत्पादन हो रही है। बीएसएल और सेल व डीवीसी के संयुक्त उपक्रम बोकारो पावर सप्लाई कंपनी के ज्वाइंट वेंचर में प्लांट के अंदर व बाहर आधा दर्जन स्थानों पर सोलर सिस्टम लगा हुआ है। सोलर सिस्टम 2019 में ही लगभग 9 करोड़ रुपए की लागत से जगह जगह क्रमवार लगाया गया। बीएसएल में यह सिस्टम अब तक पूरी तरह सफल है। प्रति घंटा के हिसाब से देखा जाए तो 8 से दस हजार रुपये की बचत हो रही है। इतना ही नहीं, नियमित बिजली भी मिल रही है।
Jharkhand में कोरोना के 132 नए केस मिले हैं, जबकि 380 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या एक हज़ार उनहत्तर है। भारत में पच्चीस हज़ार एक सौ इक्यानवे नए केस मिले, जबकि पैंसठ हज़ार एक सौ सैंतीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख नवासी हज़ार चार सौ सतहत्तर है। मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में शीघ्र होगी आपदा प्रबंधन की बैठक। आपदा प्रबंधन प्रभाग के सूत्रों की माने तो मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में शीघ्र ही आपदा प्रबंधन प्राधिकार की उच्च स्तरीय बैठक में यह निर्णय लिया जाएगा। बैठक की तिथि और समय का निर्धारण अभी नहीं हुआ है। इस प्रस्तावित बैठक में पूर्व से चली आ रही पाबंदियों में थोड़ी और ढील मिलने की उम्मीद है। दुकान बंद करने का समय रात आठ बजे से बढ़ाया जा सकता है। बंद पड़े पार्क व पर्यटन केंद्र को भी आम जनता के लिए खोलने पर निर्णय लिया जा सकता है। इसी माह एक फरवरी को मुख्य सचिव सुखदेव सिंह के हस्ताक्षर से आपदा प्रबंधन प्राधिकार की उच्च स्तरीय बैठक की सूचना जारी हुई थी। उक्त अधिसूचना अगले आदेश तक के लिए जारी हुई थी। भाषा विवाद पर बोले राजद के नवनियुक्त कार्यकारी अध्यक्ष। Jharkhand प्रदेश राष्ट्रीय जनता दल के नवनियुक्त कार्यकारी अध्यक्ष संजय ने गुरुवार को पार्टी कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर यह साफ कर दिया है कि राजद उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के आधार पर नियोजन व स्थानीय नीति से असहमत है। राज्य में भोजपुरी और मगही पर हो रहे विवाद से राज्य का विकास बाधित होगा। इसे महज एक मंत्री के माध्यम से तिल का ताड़ बनाया जा रहा है। उन्होंने यह भी कहा है कि इस राज्य में अरसे से रहने वाले सभी झारखंडी हैं और राज्य के गठन में सबका योगदान है। Jharkhand में पारा शिक्षकों की पहली आकलन परीक्षा जुलाई में होने की संभावना। समग्र शिक्षा अभियान के तहत कार्यरत पारा शिक्षकों के लिए पहली आकलन परीक्षा जुलाई माह में आयोजित की जा सकती है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग इसकी तैयारी में जुट गया है। हाल ही में लागू सहायक अध्यापक सेवा शर्त नियमावली के तहत इस परीक्षा में शामिल होना सभी पारा शिक्षकों के लिए अनिवार्य होगा। यदि कोई पारा शिक्षक इसमें शामिल नहीं होता है तो यह मान लिया जाएगा कि वह इस परीक्षा में शामिल होने के लिए एक अवसर का उपभोग कर लिया है। इस परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए पारा शिक्षकों को अधिकतम चार अवसर प्रदान होने हैं। पारा शिक्षकों के लिए Jharkhand बोर्ड आकलन परीक्षा का सिलेबस तैयार करेगा। परीक्षा का सिलेबस जैक द्वारा तैयार किया जाएगा। हालाँकि परीक्षा का पैटर्न तैयार कर लिया गया है। इस परीक्षा में दोनों श्रेणी प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक के पारा शिक्षकों के लिए मैट्रिक तथा इंटरमीडिएट स्तर के वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाएंगे। इनमें सत्तर प्रतिशत प्रश्न पाठ्यक्रम, बीस प्रतिशत प्रश्न शिक्षण कौशल तथा दस प्रतिशत प्रश्न तार्किक एवं मानसिक योग्यता से संबंधित होंगे। इस परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए सामान्य श्रेणी के पारा शिक्षकों को चालीस प्रतिशत, आरक्षित श्रेणी के पारा शिक्षकों को पैंतीस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य होगा। इस आकलन परीक्षा में पास होने के बाद ही पारा शिक्षकों के मानदेय में दस प्रतिशत की बढ़ोतरी होगी।
सोशल मीडिया पर आपत्तिजनक पोस्ट करने वालों पर कसेगा शिकंजा। गढ़वा पुलिस अधीक्षक अंजनी कुमार झा ने गुरुवार को पुलिस लाइन स्थित सभागार में अपराध गोष्ठी के तहत पुलिस पदाधिकारियों के साथ बैठक की तथा उन्हें आवश्यक दिशा निर्देश दिए। एसपी ने आने वाले महत्वपूर्ण त्योहारों होली, रामनवमी को ध्यान में रखते हुए सभी थाना स्तर पर शांति समिति का पुनर्गठित करने एवं उसमें सभी संप्रदाय के अधिक से अधिक प्रतिनिधियों को शामिल करते हुए बैठक आहूत करने का निर्देश दिया। साथ ही इंटरनेट मीडिया पर धार्मिक सौहार्द को बिगाड़ने वाले शरारती तत्वों पर पैनी नजर रखते हुए ऐसे करने वालों पर कानूनी कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। मंत्री आलमगीर आलम का सच से सामना। dumka के कांग्रेस भवन में गुरुवार को जन सुनवाई कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें राज्य के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने जन सुनवाई कार्यक्रम में जनता की समस्याओं को सुना। अच्छी संख्या में कांग्रेस कार्यकर्ताओं और आम जनता ने मंत्री से मिलकर जन समस्याओं को रखा। रानेश्वर प्रखंड से आए कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने मंत्री से शिकायत किया है कि सरकारी अधिकारी उनकी बात नहीं सुनते, जनता का काम नहीं हो रहा। पाँच माह से वृद्धावस्था पेंशन का काम लंबित है। लोगों ने ग्रामीण विकास मंत्री से कहा है कि मनरेगा में काम नहीं मिल रहा है। Jharkhand का कायल हुआ बिहार, अपने यहाँ भी लागू करने की तैयारी। Jharkhand में मनरेगा योजना के क्रियान्वयन एवं सामाजिक आकांक्षण की बारीकी सीखने और उसे बिहार में लागू करने के लिए बिहार सरकार में ग्रामीण विकास विभाग के प्रधान सचिव अरविंद कुमार चौधरी ने Jharkhand का दौरा किया। उन्होंने Jharkhand के ग्रामीण विकास विभाग के सचिव और मनरेगा आयुक्त के साथ बैठक कर आयोजन के कार्यान्वयन की जानकारी ली। चौधरी ने Jharkhand में मनरेगा के क्रियान्वयन एवं सामाजिक आकांक्षण की प्रक्रिया, नवाचार और सामुदायिक भागीदारी के विभिन्न आयामों के विषय में विचार विमर्श भी किया। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.